कार साथियों, डॉक्टर रुमंख खना हुमियोपेटिक लेनी के इस प्रोग्राइम में आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट विसाय के और विसाय कौन सा नमक हम इस्तमाल करें खाने का जो नमक होता है, आखिर हम कौन सा नमक अच्छा होता है और क्यों यहाँ वीडियो बनाने की प्रेड़ना साथि हमको अपने क्लीनिक के कार्टरम से मिली हमारे क्लीनिक पे 10 अपरेल को टाटर हैनी में जैनती पे एक इंटेलिप्ट्वल बुद्ध जीवी लोगों की परिचर्चा चल लई थी उसी परिचर्चा में एक हमारे बहुत अजीज मित्र हैं और बहुत ही बड़े योग गुरु हैं और बहुत ही बड़े एक दार्सनिक हैं स्री राजेश टंडन जी राजेश टंडन जी किसी कहने ही जाते इस वीडियो के माध्यम से मैं कहना चाहूंगा मेरा सौभाग है राजेश टंडन जी पचास साल बात किसी सार्वजनिक कारकरम में आये थे और वो आपके छोटे से गरीब के क्लिनिक पर आई थे तो टंडन जी का मैं बहुत बहुत धन्य बाद देता हूँ तो राजेश टंडन जी की बारी आई बोलने की साब तो राजेश टंडन जी ने अपने अभिभादन को उद्भोधन को सुरू करा इस बास से कि मैं ट्राटा को इस देश का सबसे बड़ा दुस्मन मानता हूँ अब साब हम लोग 15-20 जो intellectual बैठे थे मैं नहीं था उसमें मैं intellectual नहीं हूँ लेकिन 15-20 बहुत पड़े लिखे PhD और डाक्टरेट लोग बैठे थे तो वो सब बहुत जक्के रह गए लाखों लोग प्रोग्राम देख रहे हैं और उसमें राजेश्ट इंडर जी ने ये क्या कह दिया ट्राटा को देश का सबसे बड़ा दुस्मन मानता हूँ तो हमसे रहा नहीं गिया हमने का या तो इस प्रोग्राम को रोग दें इनको मना कर दें या फिर इनसे पूछें इस बात को आगे बढ़वाएं तो हमने पूछा है सर ऐसा क्यों ऐसा कैसे हो सकता है बोले जी हाँ मैं राज़ा को सबसे बड़ा दुस्मन इस देश का मानता हूँ क्योंकि ट्राटा ने नमक इस देश को दिया और वो नमक दिया जो सबसे ज़्यादा घातक है आज जीतने ब्लड प्रेसर का इत्ता ज़्यादा बढ़ रहा है वो इसी तरह बढ़ रहा है बहराल तो एक बात कहने के थी ट्राटा वो भी मानते हैं उन्होंने भी इस बात को रखा कि ट्राटा हिंदुस्तान की वो कंपनी है जो बिजनेस नहीं करती लोगों पर राज करती है वो इस देश को आगे बढ़ाने में चाहे डिफेंस डील्स हो चाहे डिफेंस की ट्रक्स वगएरा हो चाहे देश का जो ट्रांस्पोर्टेशन का बैक बोन है चाहे ट्रक्स हो चाहे हेवी वेहिकल्स हो चाहे कुछ हो एक हुमन हाट के साथ कंपनी है एक दिल के साथ है और असाब को मैं सादर पडाम करूंगा कि ये बात केवल मैंने अपनी एक पॉइंट को रखने के लिए कही इससे किसी ब्रांट का लेना देना नहीं है तो जो है वो बड़ा जो है साथ इस पे तो हमने का सर ऐसा क्यों तो फिर बोले कि इसने देश को बरबाद कर दिया इस नमक ने क्योंकि इसने ब्लड प्रेसर के मरीज तमाम मरीज हुए तो फिर मैंने का कि लाओ इसके थोड़ी पढ़ाई करते हैं तो जब अबने गूगल करा तो हमने देखा बजार में बहुत सारे नमक आते हैं इतने तरह के नमक आते हैं चाहे हिमालियन पिंक सॉल्ट हो गया सेंधा नमक हो गया रौक सॉल्ट हो गया पोचर सॉल्ट हो गया, प्लें सॉल्ट हो गया, और फाइन सॉल्ट हो गया, अब तो तमाम फ्लेवर्स में भी सॉल्ट बनने लगें, वहा हो गया, तो बात हुई कि सहाब, मैंने अपने घर में सोचा, मैंने कौन सा नमक खाना चाहिए, तो जब मैं राजेष टंड़नी ने फिर हमको नमक के बारे में बताया कि आखिर हमें इस सफ़ेद नमक को छोड़के, रॉक सोल्ट यानि यह जो काला नमक सेंधा नमक होता है, सेंधा नमक इसके implication या फिर हिमालियन पिंक सोल्ट जो पाकिस्तान में होता है, जिसमें की काफी मिंडल्स पाई जाते हैं उस तरह क्यों आना पड़ेगा अब एक बात आई कि साहब देखिए यहां मैं कुछ बात को थोड़ा जल्दी खतम कर देता हूं जैसे जो अपना टेविल सॉल्ट होता है वाइट सॉल्ट यहां कई रिसर्चेश में बहुत हानी कार काने लगे हैं और इसके अलावा तमाम सॉल्ट आते हैं लेकिन जो दो सॉल्ट जिन पर हम लोग डिबेट करते हैं कि कौन सा अच्छा हैयं रिस में होता है हिमालियन रेंज में होता है और एक होता है सेंदा नमक यानि की रोक सॉछł्ट इनमें से आप कौन असा उसकरえば को पताते हैं इन दोनों Sorts की Properties, बाकी Decide आपको करना है कि आपको कौनसा सौ 카메लेना है। अब साथियों सौ23 की उपयोगां के लिए हमको अपने भूत काल में जाना पड़ेगा, हमें अपने पुराने समय में जाना पड़ेगा जिस समय साइंस मैं मानता हूँ कि आज से कई गुना अच्छी थी तो पुराने लोगों ने जो है वो जो हम लोग को सजेशन दिया है वो दिया है रॉक सॉल्ट यानी सेंधा नमक का अब साब rock salt यानी सेधा नमक क्यों हम सब को सफेद नमक को यहाँ छोड़के मेरे हिसाब से सेधे नमक पर आना चाहिए और बहुत से समरांथ लोग इस पर आ भी गए है जो अपना इससे पहले हिमालियन salt की बात कर लेते हिमालियन salt जो pink salt होता है यहाँ भी अच्छा salt होता है जिसमें sodium, potassium, calcium, minerals होते हैं लेकिन जो सब से अच्छा salt पाया गया है साइंस में वहाँ है सेंधा नमक साथियों इसलिए अच्छा है क्योंकि इसमें 84 trace elements पाय जाते हैं 84 trace elements सब तक सेंधा नमक में identify करे जा चुके हैं सेंधा नमक साथियों इसलिए अच्छा है क्योंकि इसमें sodium chloride का NaCl का concentration कम होता है यानि जो आप low sodium नमक बजार से खरीद के लाते हैं वो सब properties आपको सेंधा नमक में मिल रही है तीसरी बात साथियों जो अपना rock salt यानि सेंधा नमक होता है यहाँ pure होता है इसमें sodium, calcium, potassium, magnesium, iron सारे elements पाए जाते हैं और यहाँ blood pressure के लिए अच्छा है क्योंकि इसमें NaCl का concentration कम होता है तो साथियों सारे analyzation के बाद इस निशकर्ष पे मैं पहुचा कि मुझे अपने घर में अब सेंधा नमक का इस्तमाल करना है वो थोड़ा सा महंगा जरूर पढ़ता है लेकिन जान है तो जहान है जब जानी नहीं रहेगी तो महंगाई किसको दिखाना साथियों सेंधा नमक के विशह में आपको यहाँ भी बता दें कि यहाँ जो है चरक ने 300 BC में 300 BC में आपने सेंधा नमक की खोच करी थी सेंधा नमक को स्वास्त के लिए सब से अच्छा कहा था और ओल इद गोल इसलिए यहाँ नमक आपके सामने है तो आप सब सेंधा नमक का यूज कर सकते हैं मेरी राय में सेंधा नमक सब से अच्छा रहेगा आप सब की सेहत के लिए आप साथियों अच्छे बने रहें स्वस्त बने रहें ऐसी डाक्टर उमंखना कामना करता है क्ल सुस्क्राइब करिएगा और बेल आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियों राप्त करते रहेगा आपका साथियों ती देर हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद स्चस्च चलिज तो कर दो बाएंग है